कि वह सरे लोग आइंकर बनना चाहते हैं वह सरे लोग आज़े बनना चाहते हैं लेकिन सब बनना ही बाते हैं एक तासुर यह है कि वो बन जाता है जिसका senior producer दोस्त होता है जिसका channel पे इंदर बैठा हुआ channel मालक के साथ कोई reference निकलाता है तालुकात का मकसद सिफारिश नहीं है तालुकात में और सिफारिश में फर्क होता है मुझे बहुत शौक था anchor बनने का लेकिन मेरे पास कोई reference नहीं था अब मुझे क्या करना है obviously को reference तलाश करना है किसी दोस्ते कहना है किसी channel पेठे हुए शखस को कहीं पेंग करना है औरकट का जमाना है औरकट के उपर message करना है मैंने बहुत कोशिश करके देख ली बात नहीं बनी मुझे एक दोस्त ने कहा कि तुम ऐसे करो जब मैंने स्टार इशिया में डेडियो शेडियो कर लिया सर बहुत कर लिया पैसे वैसे नहीं मिलते थे 500 मिलता था, हद 800 मिलता था, 2 महीने 3 महीने के बाद मामलात नहीं चल रहे थे, इंजिनिंग कर चुका था दिल नहीं लगता था इंजिनिंग के अंदर, इंडस्ट्री में नहीं जाना चाता था मेरा अप्टिट्यूडी नहीं है, मैं मीडिया का बंद हूं, मीडिया में जाना चाता हूं लेकिं मुझे रास्ता नहीं मिल रहा है यार मेरे पास कोई रçफारिष नहीं है पर एक दोस्त नहीं गा, कि यार स्टार इशिया में वहाँ पर ने जो डिरेकटिव नियूज है उनका नाम जानता हूं अच्छे महाल में, खुशगवार महाल में उनसे मिलाकात करो तो उनसे ये कहो कि सेर एक बार आप मुझे नियूस पेपर दे दे मैं आपको खबर पढ़के सुना देता हूँ उनके सामने अपने सेटिफिकेट्स रखो डिबेट्स के अपना सीवी रखो सामने एक प्रोफेशनल अंदाज किने दो उसने मुझे सिखाया कि तुम्हें क्या क्या करना है वो सब लेके मैं वाँ चला गया है लेकिन जब आपको किसी चीज से प्यार होता है महबत होती है महबूब सामने आता है तो आप सब भूल जाते है बड़ी कोशिश की बड़ी कोशिश की अफ्तखार काजमी साहब यहां तक पहुंचे के अख़बार दिया अख़बार पर खबर पड़ी मैंने सब कुछ हो गया मुझे कहते है बेटा देखो आठ गंटे की नौकरी होती है आठ गंटे गुजार सकते हो दफ्तर के अंदर उन्हें यह लगा कि यह कहेगा कि आठ गंटे बाद मामा याद आ रही है बापा के पास जाना है बच्चा है तो मैं तो I was passionate enough मुझे तो in any case यह करना था अच्छा उन्होंने जनाब मैंने का सर आप मुझे मौका दें मुझे आप चार दिन, पांच दिन, शे दिन, साथ दिन मुझे महीना आजमाना चाहते हैं मुझे आजमा के देखे हैं उन्होंने का अच्छा चलो सोचता है तीसरी दफ़ाँ उन्होंने अपनी जो producer थी वहां पे, राबेल उसका नाम था भी भी, I still remember, राबेल फर्स्ट टीवी producer जिनके साथ मेरा तालूब अगर राबेल इसको ले जाओ, इसको न्यूजरूम में बिठाओ न्यूजरूम होता है जहाँ पे reporters बैठे होते हैं, जहाँ पे editors बैठे हुए होते हैं जहाँ पे आपका headline producer, run down producer जहाँ पे run down सेट हो रहाता है priority खबरों की सेट हो रही होती है जहाँ डिरेक्टर न्यूजरूम आपके जी, आप इनको ले जाएं इनको वहाँ बिठाएं न्यूजरूम के अंदर इनको टेस्ट करें, साथ, आठ दिन, दस दिन के बाद इनको फिर मेरे पास लेके आएं फिर इनको अडिशन कराएंगे और सब मामलाद मैं वहाँ चला किया सिर, सुबो जाना, सुबो जाना मेरा खाल हाडली चार दिन गुजरे पांच बाद दिन आया तो उनका एक एंकर था, उसका नाम था रियास रियास साब मोटर साइकल पे आया करते थे उनके मोटर साइकल का हब तूट गया अच्छा अब बॉलेटन तो कभी भी लेट नहीं होता 9 बजे का बॉलेटन है तो रियास साब का इंदजार तो नहीं करेंगे कि मोटर साइकल ठीक होगी तो फिर आके रियास साब बॉलेटन करेंगे जिस जगह पे वो ठीक करा रहे हैं वहीं DSNG पे जो आके रियास साब बॉलेटन करने ऐसा हो नहीं सकता रबेल ने क्या का मेकप आर्टिस का नाम भी मुझे याद है मैं कैसे भूल सकता हूँ पहला पहला प्यार है रतन मेकप आर्टिस का नाम था उसनि करतन रहां का मेकप करो मैं बैठा हुआ हूँ मेरा मेकप शुरुआ हो गया शेव इप तो बूदाड़ी बड़ी तो थी कुई नगे के करनी पड़े मेकप शेक यप किया जो कोट पड़ावा था वहाँ पे जो टाय पड़ी हुए थी उसने का बैठ जो तुम यहाँ पे अब मैं I was very much confused lights सामने है, camera lights और action शुरू हो, make-up हो तो मामलात बड़े मुख्तलिफ होता है मैंने उनसे दो मिनिट लिए मैंने का मिस मुझे दो मिनिट दे दे उनने का किया करना है मैंने का मैं अपने किसी डोस को अपने family member को बताना चाहता हूँ को मैं खबरों में आ रहा हूँ, news में आ रहा हूँ जहांके मैंने फॉन किया सबसे पहले मैंने अपनी अमा को call लगाई मैंने करें यह आप यह channel ट्यून करें वो channel आता भी बहुत कम था star isia उन दे नो वो channel ट्यून करें तो मैं आ रहा हूँ मैंने पहली headlines की लड़ खड़ाते वे मैं एक दो जगा पे fumble भी मारा है change over पहले चल गया change over क्या होता है, शू कर की नहीं गुजरती हावास वो पहले गुजर गी anchor बाद में बोल रहा है या क्या, वो जो भी था लेकिन since that day वो पहला दिन था, नुक्ताय आगास था since that day मैं 11 साल हो गई, कभी offer नहीं हुआ मेरा कोई reference नहीं था मेरा कोई journalist, कोई background नहीं था मेरा सहाफ़त से कोई तालुक नहीं था दूर दूर तक मैं engineer था कतन, दो चीज़े, याद रखिए कसर ज़रूरी नहीं है कि आपके पास mass communication में master's किया है, तो आप anchor बन सकता है mandatory नहीं है उसके बगार भी anchor, मेरे जैसा जो engineer नहीं बनता, anchor बन जाता है यार देखो इतनी कौन सा rocket science है जो engineer नहीं बना, वो anchor बन गया है ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत अगड़ा reference हो बहुत तालुक हो, फिर ही आप पहला कदम उठाएं, ज़रूरी नहीं है अगर if you have got communication skills, तो एक guard को भी convince कर सकते हैं, कि मुझे अंदर जाने दो एक receptionist को convince कर सकते हैं, मुझे डिरेक्टर न्यूस के कमरे तक जाने दो, बाकी काम मेरा है करना क्या है, prerequisites क्या है तो become an anchor थोड़ा सा prerequisites और components की तरफ बढ़ते हैं सिर्फ अगर ये बाते आप याद रखेंगे तो I guarantee you कि इस session के बाद आप सब लोग anchor हो ये वो तस्वीर है जिससे न मुझे नफरत सी होने लग गई यार ये ये क्यों हो गया बिड़ा घरकर लिया है है ना, आपकी eating habits ठीक नहीं होती आपका lifestyle सही नहीं होता अगर आपको anchor बनना है तो anchoring जब आपको पता है कि journalism, क्योंकि यहाँ पे वो लोग भी बैटे में जो columns लिखता है आर्टिकल लिखता है अख़वार में उनके articles छप भी चुके है जैनलिजम पैशन है जैनलिजम एक lifestyle है एक lifestyle का नाम है lifestyle समझते हैं ना जैनलिजम एक lifestyle है और anchoring उससे भी आगे की बात है ओड़ना पिछोना है रात सोते वे भी anchoring है सुबोटते वे भी anchoring है जैसे बातरूम सिंगर होते है तो बातरूम के mirror में भी anchoring हो रही होती है lifestyle है जब आप अपने आपको घर में कितने लोगों के घर में बड़ा mirror है बॉल पर जिसमें आप पूरे का पूरा देख सकते हैं अपना आपको है ना ये बड़ा important है याद अगर नहीं है ना तो कोशिश करें कि mirror जिसमें आप अपने आपको पूरा देख सकें और mirror लगवाले अब जो बाजार में रखे हो तो हैरत क्या है जो भी देखेगा वो पूछेगा कि कीमत क्या है तो भाई जो दिखता है वो ही दिखता है appearance बहुत matter करती है how you look matters lot एक पियन आपको देख रहा है या एक receptionist आपको देख रहा है उसके साथ communication है सबसे पहले तो उसको convince करें ना उसको ढेर करें आज से जाके सबसे पहले अपने आपको देखिए का आएमे मैं anchor लगते भी है यह यह बाते ही बनी है sir आप anchor है यह नहीं है दिखने में कैसे है पहली बात अगर नहीं है ना देखो मुझे अपने आप से नफरत सी होने लगी मैं anchor था लेकिन मुझे यह यकीन हो रहा था कही ना कहीं मुझे गुमान था कि यार मैं ज्यादा देर तक का anchor नहीं रहूँगा अगर मैं ऐसी चलूँगा तो मुझे दो हफते के बाद और मुझे वो भी याद है मेरे चैनल के मालक जिस चैनल में अभी काम कर रहा हूँ मैं स्टूडियो के अंदर जो वो ग्लास है ना तो बाहर से भी लोग देख सकता है तो जो चैनल मालक है वो एक दिन आये है और उन्होंने मुझे इशारा किया कि भाई बटन डूट रहे हैं कोट के और वो मेरे उपर बिजली बनके गिरा क्योंकि एक मालक ये कह रहा है तो वो सकता है चार दिन के बाद वो मुझे कह यारे इसको ओफेर कर दो और ओफेर करना अप मैं अपना लिए गाली समझता हूँ मैं आज फखर से ये कह रहा हूँ क्योंकि उस वक्द जब मैं ऊऊनर गया था उस वक्द से लेके आज तक मैं कभी आफेर नहीं हुा आफेर हो जाना गाली है और खुदाना खास्ता मेरे पेट बढ़ जाने की वज़ज़ STEP मेरे चबी लोग की वज़ा से फेस बड़ा लगने की विए से मैं आफिर हो गया तो इसका मतलब मेरी वो साई की सारी स्किल्स हाक में मिल गी मैं जतना मरजी अच्छा बोलनू मेरी प्रनंसियेशन जतनी मरजी अच्छी हो मैं अखबार भी नहीं जतनी मरजी करता हूँ अखबार पढ़ता हूँ मेरे कारेंट अफेर्स सब कुछ जीरो तो इसका मतलब है सबसे पहले जो चीज है वो आपके अपेरेंटस है अखबार के लोगों को और रेडियो पर काम करने वाले लोगों को ये बात ज्यादा समझने की जरूरत है कि जब आप स्क्रीन पे आना चाते हैं टीवी पे आना चाते हैं तो लोग आपको दीखता है इस अब आपको यह सूचना है कि अगर आप बहुत तगड़े हैं अगर हैं तो आपने अपको टोन डाउन कैसे करना है ब्रेक्फस्ट में क्या लेना है लंच कैसे में क्या लेना है जॉगिंग कब करनी है एक्सेस कब करनी है डिनर में क्या लेना है डिनर में जो अदब के लोग होते हैं आज आपने अपने overall outlook के लिए क्या किया है अपनी सहथ के लिए क्या किया है number one this is the key madam you're going to be an anchor ये एक award show host कर रहा था मैं ये उसकी तस्वीर है इस तस्वीर से मुझे प्यार हो गया मुझे हुआ है यार किसी को हो या ना हो मैं यह नहीं कह रहा हूँ मुझे प्यार है इस से आज आज आप जिस जगा पे खड़े वे हैं आईना आपको बता देगा आज से एक महीने के बाद आपने अपनी वो तस्वीर खेंचनी आईना अगर आईना तो सच बोलता है ना अगर वो ये सच बता रहा है आपको कि यार मामलात बड़े खराब है तो एक महीने का टागेट सेट कर लें कि एक महीने के बाद आईना कहे कि यार चाह रहे हैं कमान लग रहे हो जच रहे हो आज तो अगर आईना ये बोल दिया तो समझें कि पहला स्टेप अबूर हो गया मेडम फर्स्ट टेप आपने अबूर कर लिया ये तस्वीर है जिससे मुझे प्यार है अपनी को ऐसी तस्वीर बनाईएगा जिससे आपको प्यार हो जाए जिस तस्वीर को देखने से आपको अच्छा लगए अच्छा अच्छा लगए तो impossible तो कुछ भी नहीं है यार ये मैंने एक game show host करता था मैं एक game show के अंदर तो उचल कूद भी होती है when you are an anchor जब आप काम, जब TV industry के अंदर है तो फिर आप अपने आपको na restrict नहीं कर सकते फिर channel मालक कहेगा ना कि game show करना है आपको host तो आपको game show भी host करना है game show के अंदर तो उचल कूद होती है आपको छलांगी मी माननी है भंगडे भी डालने पड़ता है आप ये कहें कि आप एक news anchor है, newscaster है जहाँ पे आपने जनाब court short पहना हुए not लगाई और बैंट कि आप उसी orthodox manner के अंदर खबने सुना रहे हैं तो वो जमाना गया जब खालिद हमीद साथ ये शाहिसता लादी साहिबा पाकसन टेलिविजन के ओपर खबने सुनाय करती थी अब all together चेंज हो गया है जहाँ बहुत सरी तबदीली आई है वो negative आई है पॉस्टिव आई है वहाँ एक तबदीली ये भी है कि being an anchor news reader से बड़ी बात है news anchor अब आप सिर्फ news reader नहीं है अब आप news anchor है when you're an anchor तो उसके बाद आप अपने आपको restrict नहीं कर सकते हैं फिर कोई boundary नहीं है फिर आपको game show भी host करना है फिर आपको current affairs का program भी करना पड़ सकता है आप road show भी कर सकते है आप special assignments पे भी जा सकते है ये सब करने के लिए आपके अंदर इतनी capacity होनी चाहिए आपके अंदर इतना potential आपके पास जहाँ vocabulary, pronunciation, general knowledge, current affairs ये वो सब चाहिए वहीं आपको physique भी चाहिए हो जो smart आदमी है वो सब चीजों से adjust कर सकता है compatible होता है लेकिन मेरी तरह का आदमी इस तरह का compatible नहीं होता मैं किसी को नहीं कह रहा है, मैं अपने आपको कह रहा हूँ आप सोच ले, आपको क्या लगता है nothing is impossible जी आप track पे आएं आज ही से मामलात बड़े बेतर हो जाएंगे मेरी campaign थी खाबों से निकलो छाब तो छलगा चाहिता है यसे दाट तो अच्छे होता है यसे खाब अच्छे होता है लेकिन मैं यह नहीं कहता कि खाब ना देखो मैं कहता हूं कि खाबों से निकलो बेहमल दिल हो तो जजबात से क्या होता है धरती बंजर हो तो बरसाथ से क्या होता है हैमल लाजमी तक्मीले तमना के लिए वरना रंगीन ख्यालात से क्या होता है आज सब लोग बैठके हम खाब सजाए बैठे हुए एक मैने खाब दिखा दिया है कि इस सेशन के बाद हम आएंग करें अब उस से उस एक हसार बना लिया हमने अब उस हसार ने हमें घेरे हुआ है और हम सोच रहे हैं सोचते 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 पता नहीं आँख कहां जाके लग जाए लेकिन उस वक्त तक हम आके प्रैक्टिकली फील्ड के अंदर काम नहीं कर पाएंगे जब तक उस सार को तोड़ेंगे नी जब तक उस नीम को तोड़ेंगे नी जब तक सुवा आगे अम्मा पानी नी भेंग देंगे ना कि वो तरुट दा तब तक मामलाद बैटर नहीं होगे खाब देखें लेकिन उन खाबों को खुबसूरच शकल देने के लिए उस सार को तोड़ना पड़ेगा उससे बाहर आना पड़ेगा वो बड़ा इंपॉर्टनेट है सर आइने में देखना पड़ेगा आपने आपको वो कहते हैं न मेरे में क्या positives हैं क्या negatives हैं तो आज सिर्फ अपने आपको थोड़ा सा time देना है dedicate करना है मखतस करना अपने लिए वो बेशक 5 minute हो Sir you are the captain of your own sir सूर नजम की आयत नमबर 54 में लारब लिजद फर्माते है कि लई से लेल इंसाना इला मासा इंसान के लिए वोई कुछ है जिसकी वो कोशिश करता है न सब इंसान के लिए वोई कुछ है जिसकी वो कोशिश करता है यही सब लोग कहते हैं आज भी obviously उसको deny नहीं किया जा सकता अभी का Muslim लेकिन आज internationally भी लोग गी के you are the captain of your own sir but you cannot control the weather fix your course to a star and be ready to navigate through storms and around uncharted icebergs आप अपने जहाज के कप्तान खुद है जब आप जहाज के कप्तान होते हैं न तो मेरी तरह से आपका कोर्स कोई और सेट करने की कोशिश कर रहोता है उन्हानी अमा सेट करने की कोशिश कर रही होती है वो आपकी अमा सेट करने की कोशिश कर रही होती है वो आपके फिरबा सेट करने की कोशिश कर रही होता है आपके रिष्टदार फुपो सेट करने की फुपो को तो समझती है न फुपो का बड़ा अहम किरदार होता है लड़कियों के जिन्दगी में तो उसमें आपको नेविगेट करना पड़ता है उन आइसबर्ग से उन रुकावटों से उन प्राब्लम से बचके निकलना पड़ता है अगर आपने decide कर लिया है कि this is your passion this is your manzal this is your finish line तो उस finish line तक पहुँचने के लिए बड़ा सीधा साधा रास्ता नहीं होता रास्ता बड़ा पुरखादर होता है पुरखार होता है उससे कैसे गुजरना है या आपने गुजरना है क्योंकि आप अपने जहाज के कप्तान हो दे है make up your mind जिन लोगों ने हाथ खड़ा किया था कि वो इसको profession बनाना चाता है जिननों ने ये कहा कि वो passion के तौर पे इसको अपनाना चाता है तो आज इस session के बाद वो passion मरना नहीं चाहिए sir अब उस passion को जिन्दा रखने का वक्त आ गया है उसको profession बनाने का वक्त आ गया है sir आपको बहुत सरे लोग कहेंगे तुम नहीं कर सकते हो तुम अच्छा दिखते नहीं हो तो कोई बात नहीं अच्छा दिख सकते हैं आप मैं भी तो अच्छा नहीं दिखता था मैं भी तो बहुत भोटा सा दिखता था बड़ा भदा सा दिखता था बड़ा problem था मेरे अंदर अपने अच्छा बना सकते हैं अपने आपको मेडम अच्छा बनाने में टाइम एक महीने लग सकते है दो महीने लग सकते है तीन महीने लेकिन आपने कोर्स तो सेट करना है कि भी ये है रास्ता जाँ जिस पे चलके मैं खुद को अच्छा बना सकता हूँ Nothing is impossible Nothing is impossible कोई आपको ये कहे कि आप anchor नहीं बन सकते हैं वो जूड बोलता है अप बैठेवे होते हैं जब टीवी देख रहे होते हैं तो कितनी दफा ऐसे होते है जब आप बड़े बेचहें नहीं उत्ते हैं कि यार कितनी घल्टीयां कर रहा है कितना problem कर रहा है pronunciation कितनी घल्ट है इसकी ये तो ठीक बोलता नहीं है बाज वकात आपको किसी शकल के अंदर भी को भेंगा नजर आ रहा होता है इस तरह इतनी बार एक भी नी से देख रहे होते हैं आप कर रहा है ना वो अपना काम तो आप evaluation करें कि आप उससे कैसे बैते रहें आप comparative analysis करें अगर कोई आप से ये कहे ना कि आप नहीं कर सकते तो this is impossible sir पी रेकोजिट्स के हैं जी to become an anchor observe करें हमने कोई सेट कर लिए अब हमारे पास पीछे का रास्ता नहीं है अब हमें anchor बनना ही बनना है in any case बनना है तो फिर क्या करना है sir चैनल सभी देखता है ठीक है कुछ लोग खबरें लेने के लिए देखता है कुछ लोगों को कुछ शकले अची लगती है या कुछ और मामलात होते हैं जब आपने चैनल को देखना है तो आपने इस नजर से देखना है कि आपको यहां भी बैठना है आपको इस जगा भी ब पढ़ना है जैसे anchor पढ़ता है क्या है उसका तरीक है का रही है सब चीजे तो हम discuss नहीं कर सकते लेकिन मैं आपको prerequisites बता सकता हूँ quickly go through कर सकता हूँ मुई है कि training session के अंदर जो bigger लोग आएंगे components में यह भी शामिल होंगे जिसमें बहुत सारी चीजें भी discuss करना बाकी है लेकिन enter कैसे होना है media के अंदर हम इस पे बात कर रहा है observation आँख खुली रखना important है talk to yourself किसी से बात ना करें अपने आप से बात करें कुछ लोग कितने दिवाने लग रहे होता है ना अब वो चल रहे होते हैं, सपर कर रहे होते है, बाइक पे होते हैं गाड़ी में होते है, तो वो बाते कर रहो है खुद-कुलामी कर रहो होते है तो उसके अंदर आप अपने आपको उस situation में डाल लेता फिक माशम बहुत अच्छा है, आप drive कर रहे है बारिश हो रही है तो फिर आप एंकर बनके उस बारिश का मनजर कशी करता है मौसम कुछ गवार है मौसम सुहाना है खाबों के शौकीन लाहरीयों ने खाबा पॉइंट्स कर रूख कर लिया आप उसकी मनजर कशी उस तरह से कर रहोते है बींग अनकर कि पर खाब है टिर दिर बोल सकते हैं कि वह तीर मिनट्स आपको अपने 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 आप खुद ऐसाबी हों जाएगी आपको पता चल जाएगा कि बहुत सरे लोग समझ रहोते हैं कि यार यह तो मसले ही गोई नहीं है प्रशाद प्रॉब्लम ही गोई नहीं है जब स्टॉप वाच हाउन कर कि टेस्ट करते है ना फिर आपको पता चलता है वो हो एक अंकर जो वाँ पर बड़ा फ्लॉइंटली बोल रहा था और मैं समझ रहा था यार कि यह तो मामलात बड़े असान है तो मेरे साथ क्या प्रॉब्लम हो सकती है टेस्ट कीज़ेगा सर उसके लिए खुदकलामी बड़ी इंपॉर्टन है शीशे से बात करें अपने आप से बात करें इस बेरी इंपॉर्टन रहरसल और उसके बाद रहर्स करें यह प्री रेकुसिट्स हैं और अडिशन के लिए जब आप जा रहे हैं किसी जगा पे किसी इसको कन्विंस करने के लिए काइल करने के लिए जा रहे हैं तो यह प्री रेकुसिट्स इनको फॉलो करना बढ़े इंपॉर्टन ते69 कम आप एक हफ्ता तो लगाएं दो हफ्ते लगाएं एक महीना लगाएं आपने आपको सेट तो करें recommend can air कि के अंदर डाले तो सHI अप आप CSS करता हैं CSS के लिए कितने लोगोंने टेंट किया है आपने किया सुर आपने किया से है आप अपनी बुक के अंदर उसको लिखते हैं अल्फबेट्स के साथ A से सुरू होने वाले आपने वर्ड्स अपनी डिक्षिनलिवी में सामिल कर लेना B से कौन से वर्ड्स जो आपको नहीं आते थे आपकी विकाबलरी में वो वैल्यू एडिशन है आप उसको नोट कर लेते हैं C वाले लिख लेते हैं आप पूरी एक बुक बनाते हैं वोकाबलरी अपनी इन्हांस करने की कोशिश करते हैं इसलिए कि आप ऐसे को क्लेर कर जाएं जो ऐसे क्लेर कर जाता है वो रिटन क्लेर कर जाता है तो यहाँ पे आपको कौन से वर्ट्स देखना है वकाबलरी के अंदर हमें एक लफ्स अक्सर यूज़ करता है मुबएना तोर पर मुबएना तोर पर पुलिस मुगाबला पुलिस मुगाबले के अंदर यह लफ्स बड़ा फ्रिकुइंटली इस्तमाल होता है ताइनाथ किसी जगापे कोई लोग अपॉइंट हो जाएं ताइनाथ हम बड़ा फ्रिकुइंटली इस्तमाल करता है यह वो हैं जो सहाफती जुबान के अलफाज है जर्नलिसम की भी एक लैंग्विज होती है तो इस लैंग्विज को बहुत सरे लोग लोगों ने पहले तो नहीं सीखावा ना उसको प्रैक्ट्रिस किया है ना रहर्स किया है तो इसका मतलब यह है कि जब आप अब्जर्व करेंगे जो पहला स्टेप है तो उसके अंदर बहुत सरे वर्ड्स आप नए सुनेंगे क्योंकि जब आंकर की नजर से सुन रहे होंगे ना जब आप एक आम वीवर की नजर से एक आम लिसनर की के तौर पर सुन रहे होते हैं तो उस वक्त आपको समझ आ रही होती खबर सुनना मकसद होता है खबर सुन ली समझ ली लेकिन एंकर की नजर से जब आप देख रहे हैं तो फिर आपने उन अलफाज को सुनने के बाद अपनी डिक्शनरी के अंदर अपनी वकाबलरी के अंदर जो है वो शामल कर लेना है प्रिनांसियेशन सार प्रिनांसियेशन कोई मुझे बता सकता है कि जल्म किसको कहता है सर किसी शेयर को जो उसका हक है उस मुकाम के ना लिखा जाए तो जल्म तैंक यू बर्मद सार रांड व अप्लाउज मेंस भी देज़ सर दिस इस वर वेरी फॉर्स ताइम कि ये मैंने क्वेस्टिन पूछा और किसी ने बिलकल राइट आंसर दिया है किसी शेयर को उसका मकाम ना देना जल्म है सर किसी चीज़ को उसका मकाम ना देना ही जल्म है इसका मतलब क्या है आप सर पे बांदे वी दस्तार को उठा के पाओं में फैंक दे और पाओं में पैने वे जूते को उठा के नहीं दी, तो आपने जल्म किया है उसके साथ, इसी तरह किसी शख्स को अगर आप उसका मकाम नहीं अम्मा को मकाम नहीं देते हैं, चोटे उसे प्यार नहीं करते हैं, लोगों को मकाम नहीं देते हैं, लोगों के साथ भी जल्म करते हैं, यही जल्म आप जल्म के साथ भी करत या पंजाबी बोल रहा है तो उस जुबान के साथ जुलम कितना कर रहा है आप उस जुबान को उसका मकाम दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं यह सोची है कासर फर जामपल एक न्यूस बुलिटिन के अंदर या बिंग अन आंकर यह 100 words जो frequently कसरत से आप इस्तमाल करता है वो मैंने इस पे लिखे हैं जब आप कोई speech करते हैं तक्रीर करते हैं 6 मिनट की 7 मिनट की 10 मिनट की 12, 15, 20 मिनट च्छा speaker वो होता है जो अपने content को देख लेता है revisit करता है और देखता है कि यार इस content के अंदर जो मैंने अलफाज लेखे हैं कि आपसकी pronunciation ठीक है जो मैं अदा कर रहा हूँ वो ठीक अदा कर रहा हूँ तो एक bulletin के अंदर जिसमें यह 100 words frequently use हो रहे थे तो इसका मतलब यह है कि इन 100 अलफाज के उपर तो आपको अबूर होना चाहिए अजिसा एक लफज है जी बेटर कोर्डू में क्या कहते हैं बेटर कॉर्द अब देखें सब कहरें बेथ़ लफ़ बेथ़ नहीं है लफ़ समीध नहीं है समयध है समयध प्रह्य हम स्पैद है समयध है लफ़ लफ्स कौम नहीं है लफ्स कौम है यहनि आपके अगर प्रनांसियेशन बहतर है तो all together आपकी गुफ्तकूग के अंदर एक निखार आजाता है जहाँ आप बहुत सारी चीज़ें देखते हैं वहाँ major component आपकी personality के अंदर आपका हुसने बयां बता है कि आप बयान कैसा करते हैं कितना खुबसूरत है आप तर्जे तखातुब कैसा है आपका ऐसी है सिर्द तो उसमें निखार पैदा करने वाली चीज़ आपकी pronunciation है आपका तलफुस है अगर आपकी pronunciation बहतर है तो आप अच्छे anchor है आप अच्छे आरजे हैं सर मैं सही कह रहा हूँ यह की नहीं यह वो लोग हैं जो फील्ड में हैं इनकी तस्दीक बड़ी important है presentation असर presentation बड़ी important है सर आप जो अलफास बोलते हैं अभी अलफास की अहमियत पर हम जोर दे रहे हैं हमारा अलफास की अहमियत पर है अलफास vocabulary पर है pronunciation पर है लेकिन माहिरीं कहते हैं कि यह जो अलफास होते हैं हमारी communication के अंदर सिर्फ 7% इनका हिस्सा होता है सर सिर्फ 7% interestingly सिर्फ 7% हम 7% की ओपर बड़ा emphasis है हमारा और उसके बगएर हमारी बात complete इसके बगएर हम अंकर बनने ही सकते हैं सिर्फ 7% के बगएर हम अंकर नहीं हो सकते हम इस 7% के बगएर इसका मतलब यह नहीं है कि अगर हमारी communication में इसका करदार 7% है तो इसको हम निगलेक्ट कर दे इसके बगएर मैंने इसको तरजी दी है पहले मैंने इसको डिसकाश किया है 73% आपकी presentation है हमें यह नहीं बता होता है बहुत सारे लोगों ने लाइनिंग वाली शर्ट पहनी होती है उसके उपर ही लाइनिंग वाला कोट पहना होता है उसके अंदर ही dotted tie लगा लेते हैं knot लगाते हैं पते नहीं चलता क्या है आपको पता होना चाहिए कि आपने कौन सा color screen पे पहनना है कौन सा नहीं पहनना है आप किसी party में जा रहे हैं डिनर पे जा रहे हैं तो color कौन सा पहनना है आप लच पे किसी जगा जा रहे हैं किसी university के अंदर जा रहे हैं तो तब आपने क्या पहनना है उसी तरह आप screen की उपर बैठे में न्यूज बॉलिटन कर रहे हैं तो आपने क्या पहनना है आप game show कर रहे हैं तो उस वक आपका dress code कुछ और है आप रोडशो कर रहे हैं, मैं हमजा को अक्सर कहता हूँ रोडशो स्लीव्स जढ़ागे होता है रोडशो टी-शिर्ट में भी कैशुल होता है रोडशो में क्या पहनना है, वो बड़ा डिफरिंट है रोडशो ऐसे नहीं होता कि आपने कोट शोट पहन लिए और पॉकेट स्क्रेर लगाया है, यहाँ पर ऐसे लग रहे हैं जैसे आप वलीमे की तैयारी में हैं और जाके रोड़ पर शड़क पर बात करें, लोगों से ऐसा नहीं होता अपना ड्रेस कोट जो है, उसको डिटामन करना बड़ा इंपॉर्टन डिस है तो मेरा खाल है कि पैसे, जब आप यहाँ सारे बहुत सारे प्रफेशनल्स नजर आ रहे हैं स्टूड़ लाइफ के अंदर भी आप अपनी पॉकेट मनी के अंदर से कुछ ना कुछ जोड़ते हैं अपनी वाट्रोब के लिए, अपनी ड्रेसिंग के लिए और वो सेंस चाहिए होती है, इसको पढ़ने की ज़रूरत है अब इसके ओपर पूरा एक लेक्चर चाहिए यहाँ पे ड्रेस डिजाइनर खड़ी हुई हो तो वो डिसकास करें आपके साथ के क्या है इसके ओपर पूरी एक पूरी साइंस है यह भी News on the move Sometimes मैं क्योंक एक 프로그램 News night कर रहा हूं हमारे एक मकامी चैनल पर हम एक 프로그램 Beautiful record करने के लिक लिए नकलते है 프로그램 recording के आँotional है होने वाला है ठके में आप पसीने से शराब हूर है कैमरामेन ने भी बड़ा काम कर लिया है प्रोड beer भी आपका शूट के उपर है आपके साथ उसी तरह अलगान से मेनत के साथ काम कर रहा है अचानक खबर आती है शवाश शरीफ साथ बनाब नहरासत में ले लिया अगर उस दिन मैं वो प्रोग्राम चलाओंगा जो मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो उसकी तो कोई तोकी नहीं बनते हैं क्योंकि अपडेट होगी ये स्टूरी अपडेटेड रहना बड़ा इंपॉर्टन है मैं साथ प्रोग्राम रिकॉर्ड करके आके मुझे पता है यार उसको एर करने के अंदर तकरीबन एक घंडा रह गया है मुझे उसको एड़ेट भी करना उसको चलाना है आके अगर मैं वहाँ बैड के आफिस के अंदर मुझे को खबर देता है कि भाई इतनी बड़ी ब्रेकिंग निउस है खबर ये आ गई है तो मेरे पास तो शो की तैयारी के लिए कोई टाइम नी होगा मैं किस गेस्ट को अपने स्टूडियो में बढ़ा के उससे बात करूँगा कोई गेस्ट टाइम नी देगा क्योंकि सारे चैनल्स ने गेस्ट लाइन अप कर लिए होंगे मुझे को अच्छा महमान मिल नी सकेगा तो इसका मतलब यह है कि मेरे पास mobile phone के अंदर flipboard होना चाहिए मेरे पास मेरे पास social media की जो feeds हैं जो वहाँ पे ऐसे channels हैं जहां से मुझे updates मिल सकती है वो ऐसे pages हैं जहां से मुझे इची ख़बर मिल सकती है उनको subscribe करना बड़ा important है एक flipboard की app होती है वो मैं अपने phone में रखना हूँ flipboard Flipboard पे बहुत सारे Newspapers मिल जाते हैं आपको Under the same flag, under the same banner उसको रखना बड़ा important है से News on the go, News on the move वादा में नहीं किया था इस session के इखताम पर anchor बनने का और एक hand मैंने दे दिया कि आज ही जाएं, सबसे पहला काम ये करें Make up your mind मेरा खाल है सबने बना लिया होगा कितने लोगों ने बना लिया है सबने बना लिया है सब लोग जिनी दोर पे तयार है कि उन्होंने anchor बनना है तो मेरा खाल है अपने आपको launch करने की दे रहा है launch कैसे, launch pad क्या है social media social media launch pad अब इस वक्त जहां हमारा mainstream media खड़ा है हम ये सोच रहे है बहुत सरे लोगों ने downsizing शुरू कर दिये अपने employees को निकालना शुरू कर दिये क्यूं? इश्तिहार नहीं मिल रहे है लोग already अपनी जो strength है bench strength है उसको count कर रहे है ऐसे में आप आप मैं आपको example दे सकता हूँ work news बंद हुआ है आज कल लेकिन social media पे चल रहा है star isia के honor पिछले दिनों इंतकाल फर्मा गए उसको carry करने वाला कोई नहीं था star isia social media तक मेहदूद हो गया web tv हो गया अब वो web channel है work tv इस वक web पे चल रहा है social media पे चल रहा है मुझे यह लगता है मेरी six sense यह कह रही है near future coming days social media बात बड़ा tool होने जा रहा है अभी आपको पता है कि बात सरी feeds mainstream media social media सब्पक करता है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ उसी तरह mainstream media आ रहा है social media के तरफ अब हर mainstream channel जो है वो facebook page के बगहर नहीं चल सकता वो youtube channel के बगहर नहीं चल सकता now it is it has become the mandatory part तो आज ही जाके active हो जाएं sir facebook पे अपना youtube channel बना लें अपने नाम से बना लें अपनी self branding शुरू करते हैं आपका नाम किया sir abdurrahman साप के नाम से वेबसाइट कितने लोगों की है कितने लोगों की अपनी वेबसाइट है personal domain ले लें अपने नाम से अपनी वेबसाइट your own website अपनी डुमेइन के साथ आपका अपना youtube channel आपका अपना facebook page आपका अपना twitter, instagram fully active in active mode prerequisites, components काम करना शुरू करें यह जो बाते मेने सामने रखी है अगर आप इसमें अच्छा कर गए सोशल मीडिया पे आप बेक गए तो बहुत फिर channels की कतार होगी सर्फ किसी reference की ज़रूद नी पड़ेगी आपको लोग आपको खुद अप्रूच करेंगे अब जो बाजार में रखे हो तो हैरत क्या है जो भी देखेगा वो पूछेगा कि कीमत क्या है लोग खुद कहेंगे यार कितने पैसे लोग है